बहुत बड़ी खबर आ रही है। अल-कायदा के आतंकी Al-Zawahiri की मौत से जुड़ा हुआ एक और पहलू सामने आया है। इस वक्त की बड़ी खबर Al-Zawahiri की मौत से जुड़ी हुई। Al-Zawahiri की मौत पर बहुत बड़ा खुलासा एबीपी न्यूज करने जा रहा है। एबीपी न्यूज पर यह खुलासा, पाक ने पैसे लेकर जवाहिरी को मरवाया है। सूत्रों के हवाले से यह बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है। जवाहिरी की मौत के पीछे पाकिस्तान है और पाकिस्तान ने पैसे लेकर जवाहिरी को मरवाया है। इस वक्त की बड़ी खबर एबीपी न्यूज पर, पाक ने पैसे लेकर जवाहिरी को मरवाया है। एबीपी न्यूज इस बड़ी खबर का खुलासा कर रहा है। जवाहिरी की मौत में पाकिस्तान का हाथ है और पाकिस्तान ने जवाहिरी की मौत के बदले पैसे वसूले हैं। हमारे सहयोगी ओम प्रकाश तिवारी इस बड़ी खबर पर बड़ी जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। ओम प्रकाश तिवारी, बहुत बड़ी खबर, पाकिस्तान अब पैसे लेकर जवाहिरी को मरवाने के पीछे उसका हाथ दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल विकास, इस पूरी साजिश के पीछे पाकिस्तान का हाथ साफ तौर पर उभरा है, क्योंकि पाकिस्तान में ही पिछले लंबे समय से Al-Zawahiri रह रहा था और एक महीने पहले ही वहां से पाकिस्तान से अफगानिस्तान गया था। तालिबान के लगातार टच में थे पाकिस्तानी सेना के लोग और उन्हें ये पता था कि ये शख्स वहां पर किस मकान में कहाँ रह रहा है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पाकिस्तान पिछले कई दिनों से लगातार अमेरिका से फंड की डिमांड कर रहा था, जो अमेरिका द्वारा जिसको नजरअंदाज किया जा रहा था। सूत्रों का कहना है कि अब इस घटना के बाद अब पाकिस्तान को आईएमएफ से, Indian monetary fund, international monetary fund से अब फंड भी मिल सकता है। दूसरी इस मामले में जो अहम बात सामने आई है विकास, कि जिस मकान पर हमला हुआ है उस मकान का कोई अन्य हिस्सा ध्वस्त नहीं हुआ है, केवल और केवल Al-Zawahiri जहां खड़ा था वही मारा गया है। इसका साफ तौर पर यह भी मतलब निकाला जा सकता है कि ड्रोन हमले के साथ साथ जैसे कि संभावना जताई जा रही है कि ये स्नाइपर अटैक भी हो सकता है। हालांकि अमेरिका ने इसे ड्रोन हमला करार दिया है, लेकिन इस पूरे मामले के पीछे पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तान का हाथ साफ तौर पर उभर कर सामने आ रहा है। विकास।
बिल्कुल, और ओम प्रकाश तिवारी एक बड़ी जानकारी दे रहे हैं। सूत्रों के हवाले से ये खबर आई है कि जवाहिरी की मौत के पीछे पाकिस्तान का हाथ है। पाकिस्तान ने पैसे लेके जवाहिरी को मरवाया है। सूत्रों के हवाले से एबीपी न्यूज़ पर इस सबसे बड़ा खुलासा। एक महीने पहले पाकिस्तान गया था Al-Zawahiri और वो लगातार आईएसआई और आईएसआई के संपर्क में भी था। बहुत बहुत शुक्रिया ओम प्रकाश तिवारी। इस खबर से जुड़ा हुआ कोई भी अपडेट होगा ओम प्रकाश तिवारी के जरिए हम आप तक पहुंचाएंगे। 9/11 का हिसाब किताब पूरा कर दिया अमेरिका ने। Al-Zawahiri को 31 जुलाई की सुबह 6:18 पर ड्रोन हमले में मार गिराया। दूसरी बड़ी खबर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ड्रैगन को जवाब देने का वक्त आ गया है क्या? ताइवान पर तनातनी है। नैन्सी पेलोसी जो कि ताइवान के दौरे पर हैं, उससे पहले उसके इलाके में, ताइवान के इलाके में चीनी J-16 विमान देखे गए हैं।
तो इस वक्त की जो दो बड़ी खबरें आपके सामने हैं, हमारे सहयोगी प्रणय उपाध्याय भी इस खबर पर ज़्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए। प्रणय, एक बड़ा सवाल ये है कि जो इलाका है वो पूरा इलाका जो है वो विवादों में है। चीन लगातार ये दावा करता रहा है कि उसका इलाका है और देखिए हमारे साथ तमाम विशेषज्ञ भी जुड़े हुए हैं और उनका हम आपसे तारुफ करवा देते हैं। मेजर जनरल संजय सोई हैं, रक्षा विशेषज्ञ हैं, जबकि मेजर जनरल AK Siwach भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रक्षा एक्सपर्ट अनिल त्रिगुनावत भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, पूर्व राजदूत हैं, और सारा हाशमी ताइवान की एक्सपर्ट हैं, वो भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। सबसे पहले सारा हाशमी का रुख कर लेते हैं। सारा, इस पूरे आप तनाव की स्थिति को किस तरह से देख रहे हैं? क्या ये और ज़्यादा एक्सेलेरेशन होगा इस इलाके में अब तनाव का? सारा हाशमी, आपको हमारी आवाज़ संभवतः नहीं मिल पा रही, हम कोशिश करेंगे सारा हाशमी से। सारा, आपको आवाज़ आ रही है?
सना हाशमी।
जी
हाँ, मुझे आवाज आ रही है।
जी। सारा, मेरा सवाल ये है कि इस पूरे इलाके में जो तनाव है वो अब क्या इस हरकत के बाद कि चीन के जो फाइटर जेट है वहाँ पर देखे गए उसके बाद बढ़ जाएगा?
अ, तनाव तो हमेशा ही ताइवान स्ट्रेट में रहा है, ऐसा कोई ज्यादा समय नहीं रहा है कि जब तनाव नहीं है। तो ऑफ कोर्स ये जो विजिट है इससे थोड़ी टेंशन बढ़ गई है, बट मैं बोलूंगी कि टेंशन यहाँ रोजमर्रा की टेंशन तो नहीं बढ़ी है, टेंशन मोस्टली इंटरनेट पे ज्यादा बढ़ी है। And of course Chinese side से भी अभी हम देख रहे हैं कि थोड़ा एटलीस्ट रेटरिक बढ़ गया है। चाइनीज ऑफिशियल्स के जो स्टेटमेंट है स्पेशली ऑन ट्विटर वो थोड़े से खराब है। और सुबह अभी आपने भी अपने रिमार्क्स में मेंशन किया कि बहुत ही करीब ताइवान के मीडियन लाइन के बहुत करीब जो चाइना का एयरक्राफ्ट है वो आया था। बट ये सब चीज़ें पहले भी होती आई हैं, पहले भी हो चुकी हैं। बट अभी I think वो विजिट की वजह से जो अभी विजिट हो रही है उसके साथ अगर हम इसको कनेक्ट करके देखें तो इसको और ज़्यादा तनाव के हिसाब से देखा जा रहा है। बट ये कोई नई चीज़ें नहीं है, ताइवान हमेशा थ्रेट के अंडर रहा है और अभी भी वही हो रहा है जो होता आया है।
जी सना, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ बने रहिए। हमारे साथ और भी तमाम मेहमान जुड़े हुए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। सबसे पहले हम मेजर जनरल संजय सोई के पास चलते हैं। संजय सोई जी, जैसा कि आपने देखा कि ये विजिट थी, उससे पहले चीन के प्रीमियर और अमेरिकी राष्ट्रपति के बीच लंबी टेलीफोन पर बातचीत हुई थी और तकरीबन ये बताया जा रहा है कि 2 घंटे से ज़्यादा ये बातचीत चली थी। उसके बावजूद जब नैन्सी पेलोसी वहाँ जा रही हैं तो चीन की तरफ से जो हरकत हुई है उसको आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, चीन ने जिस प्रकार से नैन्सी की विजिट का विरोध किया है, ये काफ़ी कड़ा विरोध किया है चीन ने। इस चीज़ को देखा जाए अगर आप विकास आप देखोगे, उन्होंने कभी अपने शब्दों में कमी नहीं रखी, कहा इसका बहुत भयंकर परिणाम होगा, इसको आप कमजोरी ना समझें, हम सेना तक की डिप्लॉयमेंट कर सकते हैं। और जिस प्रकार से अभी उनके एयर ड्रिल हो रही है और उधर से ताइवान भी तैयारी करके बैठा हुआ है अभी रक्षा की, वहाँ पर भी उनके रिहर्सल चल रहे हैं। हालांकि मैं ये सारा जी से सहमत हूँ कि चीन कई बार हवाई उनके अंदर आता रहता है, उनके जहाज़ ताइवान के अंदर जाते रहते हैं, लेकिन इस समय जो माहौल है वो माहौल बहुत अलग है। और उनका अमेरिका ने भी तैयारी के तौर पे 7th fleet वहाँ भेजा हुआ है। तो ये सब चीज़ें दुनिया में दोनों देशों के बीच में टेंशन बहुत ज़्यादा एक तरह से नेक्स्ट लेवल पे इस समय में आ चुकी है। विकास।
बिल्कुल। और देखिए हमारे साथ अनिल त्रिगुणावत भी जुड़े हुए हैं, पूर्व राजदूत हैं, उनका रुख कर लेते हैं। अनिल जी, आप देख रहे होंगे कि जब इस तरह की विजिट होती है तो उससे पहले बहुत सारे डिप्लोमेटिक एफर्ट्स होते हैं, बातचीत होती है, पर्दे के पीछे बहुत कुछ चल रहा होता है, लेकिन उसके बावजूद अगर चीन वहां पर अपने फाइटर जेट उड़ाता है तो इसका मतलब है कि जो बातचीत हुई वो अधूरी रही।
देखिए, दो बातें बड़ी सीधी सी हैं। एक तो ये कि चीन ताइवान को अपना हिस्सा मानता है, कि टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और सोवरेनिटी की बात करता है उसके बारे में। और जब प्रेसिडेंट बाइडेन के साथ ये शी जिनपिंग की बातचीत हुई, उसने बड़ा क्लियरली बोला कि ये विजिट एक रेड लाइन है। और आप जानते हैं कि चाइना की जिस तरह की हरकतें अपने नेबर्स के साथ में हैं या और जगह हैं, तो ये तो इसको अपना हिस्सा मानता है, ये आपका पार्ट है। और इसी तरह वो साउथ चाइना सी को करता है कि ये हमारा एक मैरीटाइम। तो इसलिए जैसे सुपर पावर जिस तरह की भी हरकतें करती है, उसी तरह की हरकत चाइना की भी है। लेकिन यह है कि मुझे लगता है कि इस वक्त बाइडेन की बातों से और जिस तरह की वहाँ से आ रहे हैं, जब बार बार अमेरिका दो तरह की बातें करता है, एक तरफ तो कहता है कि हम वन चाइना पॉलिसी में विश्वास रखते हैं, दूसरी तरफ वो कटिबद्ध भी है कि उसको ताइवान को डिफेंड करना है।
जी,
तो वो ताइवान को अमेरिका एक स्ट्रेटेजिक टूल की तरह इस्तेमाल करता है चाइना के खिलाफ। तो इसलिए ये सिचुएशन दोनों तरफ से स्टेटमेंट्स अमेरिका से आती हैं, तो चाइना नेचुरली है कि अपने बारे में जो भी कहेगा स्ट्रेटेजी वही पोजीशन ले रहा है। अब ये कितना आगे तक बढ़ सकता है ये देखना होगा।
बिल्कुल, तो हमें
मुझे नहीं लगता है कि अमेरिका में।
बिल्कुल देखना होगा। अनिल जी, आप बने रहिए हमारे साथ।
मजबूरी है, हम क्या करें?
क्या मजबूरी है मेरी बताइए।
आपकी मजबूरी तो हमें सर क्यों नहीं ललितपुर की बच्ची के साथ?
मैं अभी आपको बताती हूँ, मैं अभी आपको बताती हूँ कि मैंने।
आइए बोलिए ललितपुर।
ओए होए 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 होए, नमकीन के चटकारे लेते हुए टकटकी मार के डिबेट शो को पॉज रिपीट कर कर के देख रहे हैं जोगिंदर जी। इनकी तरह आप भी देखें अपनी फेवरेट डिबेट्स को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।